हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका JE CLASSES Meerut परिवार में। मैं हूं मोनिका पाल और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो सभी स्टूडेंट्स जल्दी से हमारे साथ लाइव जुड़ जाइए और आप अपने बाकी फ्रेंड्स को, दोस्तों को, अपने क्लासमेट्स को फटाफट से एक क्लास शेयर कर दीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक उन तक भी पहुंच जाए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ लाइव जुड़ जाएँ। तो इतने सभी स्टूडेंट्स हमारे पास लाइव जुड़ते हैं, हम छोटा सा डिस्कशन इस बात पे कर लेते हैं कि हमने प्रीवियस टॉपिक कौन-कौन से कवर कर लिए हैं, जिससे जो स्टूडेंट्स नए हमारे साथ आज पहली बार लाइव जुड़े हैं उन बच्चों को एक छोटा सा ओवरव्यू मिल जाए पिछले टॉपिक का, और जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी हमारे साथ क्लास ले चुके हैं उनका एक क्विक और शॉर्ट रिवीजन हो जाएगा। तो बेसिकली हम पढ़ रहे हैं कॉम्बिनेशनल सर्किट और हमने प्रीवियसली जो टॉपिक कंप्लीट किया है वो हमने पढ़ा था एनकोडर। इससे पहले हम बहुत से इम्पॉर्टेंट अर्थमेटिक सर्किट पढ़ चुके हैं। अर्थमेटिक सर्किट ऐसे सर्किट होते हैं जिनका यूज़ अर्थमेटिक ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए किया जाता है। अर्थमेटिकल ऑपरेशंस जो मेनली आप परफॉर्म करते हो वो होते हैं एडिशन और सब्ट्रैक्शन। हालांकि अर्थमेटिक ऑपरेशन जो हो सकते हैं वो चार प्रकार के हो सकते हैं। अर्थमेटिक एडिशन आता है जिसमें सब्ट्रैक्शन आता है, मल्टीप्लिकेशन आता है और डिवीज़न भी आता है। लेकिन मैं आपको कह रही हूँ कि मेनली जो अर्थमेटिक ऑपरेशन में, जैसा कि मैंने अभी कहा कि मेनली जो होते हैं वो एडिशन और सब्ट्रैक्शन यानी दो टाइप के ही होते हैं। ऐसा क्यों कहा गया? बेसिकली जो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन है वो एडिशन और सब्ट्रैक्शन का ही रूप है। जब आप मल्टीप्लिकेशन करते हो that means आप सक्सेसिव एडिशन कर रहे हो। इसी प्रकार जब आप डिवीजन करते हो यानी भाग देते हो तो आप सक्सेसिव क्या करते हो, सब्ट्रैक्शन करते हो। तो इसलिए हमारा डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में एडिशन और सब्ट्रैक्शन बहुत मेन और इम्पॉर्टेंट ऑपरेशन है। इन अर्थमेटिक ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए जो सर्किट प्रयोग में लाए जाते हैं वो कहलाते हैं हमारे अर्थमेटिक सर्किट। तो अर्थमेटिक सर्किट में बहुत ही इंपॉर्टेंट दो हमारे सर्किट हैं जो कि है एडर और सब्ट्रैक्टर। तो एडिशन के लिए जो सर्किट प्रयोग में लाया जाता है वो कहलाता है बच्चों हमारा एडर या जोड़क जिसे कहते हैं। इसी तरह से जो सर्किट सब्ट्रैक्शन के लिए प्रयोग में लाया जाता है वो कहलाता है हमारा सब्ट्रैक्टर। तो एडिशन के या एडर के दो आउटपुट होते हैं, एक तो होता है हमारा सम और दूसरा होता है कैरी। एडिशन के बाद जो रिजल्ट आता है वो कहलाता है सम और एक्स्ट्रा बिट जो उत्पन्न होती है वो कहलाती है कैरी। इसी तरह से सब्ट्रैक्शन की बात करें या सब्ट्रैक्टर की बात करें तो सब्ट्रैक्टर में आउटपुट होते हैं दो, एक डिफरेंस, दूसरा हमारा बोरो। डिफरेंस होता है सब्ट्रैक्शन के पश्चात जो आपको रिजल्ट प्राप्त होता है वो कहलाता है आपका डिफरेंस, और जो आपको एक्स्ट्रा बिट की आवश्यकता हमें पड़ती है वो कंडीशन कब पड़ती है, जब हमारी घटाई जाने वाली संख्या क्या हो, बड़ी हो, और जिसमें से घटाना हो वो संख्या क्या हो, छोटी। तो आप सभी जानते हैं कि छोटी संख्या में से बड़ी संख्या को नहीं घटाया जा सकता, उसके लिए हम एक्स्ट्रा बिट लेते हैं जो कहलाती है हमारी बोरो। तो सब्ट्रैक्टर की दो आउटपुट होती है, डिफरेंस और बोरो।
अब नंबर ऑफ इनपुट की बात करें तो हाफ एडर और हाफ सब्ट्रैक्टर में नंबर ऑफ इनपुट होती हैं दो, ए और बी, और फुल सब्ट्रैक्टर और फुल एडर में नंबर ऑफ इनपुट होती हैं तीन, ए बी सी। तो हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट अर्थमेटिक सर्किट को कंप्लीट किया। उसके बाद हमने कॉम्बिनेशनल सर्किट में बहुत इंपॉर्टेंट हमारा एक टॉपिक स्टार्ट किया जो था हमारा एनकोडर। तो एनकोडर मैंने बताया था, एनकोडर एक प्रकार की युक्ति, एक प्रकार की डिवाइस है, या कह लो एक प्रकार का लॉजिकल सर्किट है जिसका उपयोग एक प्रकार की संख्या को कोड में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। एनकोडर नाम से पता चल रहा है जो क्या करता है, एनकोड करता है। तो किसी संख्या को कोड में परिवर्तित करने का जो प्रोसेस होता है वो कहलाता है एनकोडिंग, और इसके लिए एनकोडिंग के लिए जो डिवाइस प्रयोग में लाई जाती है वो कहलाती है हमारी एनकोडर। तो हमने प्रीवियस क्लास में आपको एनकोडर का टॉपिक बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करा था और आपको बताया था कि एनकोडर जो एक एग्जाम्पल हमने एनकोडर सर्किट को समझाने के लिए बताया था, उसमें हमने बताया था कि एनकोडर हमारा जो एनकोडर हमने आपको बताया था वो था डेसिमल टू बीसीडी। तो डेसिमल में आप जानते हैं जीरो से नौ तक के अंक होते हैं, यानी दस अंक होते हैं, और उसको बीसीडी में कन्वर्ट किया, यानी चार अंक हमारे बीसीडी के होंगे। तो ये हो गया टेन इस टू फोर का एनकोडर हो गया, जिसमें दस नंबर ऑफ इनपुट्स होते हैं और आउटपुट होते हैं हमारे चार। इसके लिए हमने सर्किट आपको बताया जिसमें पुश बटन और और गेट का प्रयोग किया गया था। साथ साथ एनकोडर के लिए यानी डेसिमल टू बीसीडी एनकोडर के लिए जो आईसी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा प्रचलन में है, बहुत प्रयोग की जाती है, वो है seven four one four seven IC. ये एक सोलह पिन की आईसी है जिसमें सोलह पिनें होती हैं, डीआईपी में है यानी डुअल इनलाइन पैकेजिंग में आठ इधर थी और आठ उधर थी, हमने बताया था। इसकी सोलह पिनों का डिस्क्रिप्शन भी आपको बताया था। दो इसमें सप्लाई पिन होती है, एक हमारी नो कॉन्टैक्ट पिन होती है और बाकी की जो पिनें हैं वो इनपुट आउटपुट कनेक्शन के लिए रिजर्व होती है। तो एनकोडर जो टॉपिक हमारा रहा था वो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि एनकोडर या डिकोडर में से एक टॉपिक एग्जामिनेशन में आ सकता है। तो आज प्रेजेंटली जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है हमारा डिकोडर। तो डिकोडर को अगर हम ब्लॉक से प्रदर्शित करें, ये क्या करता है, m number of input lines को, ये क्या होंगी, m number of inputs line, इसको चेंज करता है एन आउटपुट में। ये हो गया हमारा डिकोडर, और इसको हम लिखते हैं m is to N decoder. ठीक है, ये हो गया ब्लॉक डायग्राम ऑफ डिकोडर।
आप जब भी कोई टॉपिक अपना अटेम्प्ट करें तो टॉपिक में ज़्यादा से ज़्यादा डिटेलिंग डालने की कोशिश करें। जैसे हमने डिकोडर को ब्लॉक डायग्राम से समझाया, सिमिलरली एनकोडर के लिए भी ब्लॉक डायग्राम बनाया था। एनकोडर के लिए क्या था, एन इनपुट को यहाँ पर एन था और यहाँ एम था। एन इनपुट को एम इनपुट में ये चेंज करता है, जबकि डिकोडर उल्टा करता है। जो एम इनपुट का कोड होता है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं ये एक प्रकार की डिवाइस है या एक प्रकार की युक्ति है जो कि क्या करती है, एक कोड को किसमें चेंज करती है, किसी नंबर में, सूटेबल रिलेटेड नंबर में क्या करती है, चेंज। तो जो एम बिट्स होती हैं, एम जो होता है वर्ड, ये एम लेटर जो हमने करा है ये कोड के लिए होता है और एन क्या होता है, संख्या के लिए। तो अगर बात करें एनकोडर की, तो एनकोडर आप दिखाओगे कैसे, ये एन को किस में चेंज करता है, एम में, और डिकोडर के लिए उल्टा लिखोगे, ये क्या करता है, एम को किसमें चेंज करता है, एन। यानी यहाँ मतलब है एन का मतलब है कोई नंबर और एम का मतलब है कोई कोड। ठीक, तो हमने इसके ब्लॉक डायग्राम में से रिप्रेजेंट करते हुए दिखाया कि ये एम इनपुट के कोड को किसमें चेंज करता है, एन नंबर ऑफ आउटपुट में चेंज करता है। और इसको जब हम रिप्रेजेंट करते हैं तो M is to N decoder के रूप में प्रदर्शित करते हैं। तो जब एनकोडर वाला टॉपिक बच्चों हमने आपको कराया था तो उसमें मैंने एनकोडर के लिए आपको डेसिमल टू बीसीडी एनकोडर समझाया था, यानी किस तरीके से आप डेसिमल संख्या को बीसीडी कोड के रूप में लिख सकते हैं। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी है, किसी कारण से आप उस समय एब्सेंट थे, नहीं देख पाई, मिस हो गई आपकी क्लास, तो आप उस क्लास को ज़रूर चेक कर लें। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर बच्चों आप प्लेलिस्ट में वो क्लास चेक करते हैं, कर सकते हैं। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की सारी क्लासेस आपको प्लेलिस्ट में टॉपिक वाइज सीक्वेंशियल वे में मिल जाएंगी, तो आप सारे टॉपिक प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक देख सकते हैं। क्योंकि अगर आपको एनकोडर का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा तो डिकोडर का कॉन्सेप्ट समझने में बहुत आसानी आपको होगी। और एनकोडर और डिकोडर में से दोनों टॉपिक में से एक टॉपिक आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। इसीलिए आपसे कहा जाता है बच्चों कि आप रेगुलर क्लास लो, क्योंकि प्रीवियस टॉपिक हमारे नेक्स्ट टॉपिक से रिलेटेड होता है, तो आप पिछली क्लास ज़रूर देखते रहें। अगर किसी रीज़न से, किसी पर्सनल रीज़न से, हेल्थ इशू की वजह से या किसी भी कारण से अगर आप क्लास नहीं देख पा रहे हो तो आप क्या बाद में क्या करो ऐसा कि जब भी आप फ्री हो तब उस क्लास को आप देख लें, ताकि आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है उसको समझने में आपको कोई परेशानी ना आए।
अगर आपको रेगुलर क्लासेस का शेड्यूल नहीं पता, आप हमारे चैनल पर नए हैं, आप नहीं जानते कि रेगुलर क्लासेस का शेड्यूल क्या है, कौन से टाइम पे कौन सी क्लास चलती है और आपकी क्लास टाइम टेबल की वजह से मिस हो जाती है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नेम आपको लगातार स्क्रीन पर शो हो रहा है। टेलीग्राम चैनल पर आप आज ही ज्वाइन कर लें, जिससे आपको बहुत सारे बेनिफिट होने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने से आपको क्या होगा, रेगुलर क्लासेस का शेड्यूल पता चल जाएगा कि आपकी जो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की क्लास है वो किस समय पर लाइव आती है। दूसरी बात, आपको सब्जेक्ट के पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएंगे, क्योंकि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में कॉन्सेप्ट तो आप समझ जाते हैं, सर्किट बनाना भी आप सीख लेंगे, लेकिन सही तरीके से और सही क्वांटिटी में किस तरीके से आपको थ्योरी लिखनी है ये हम आपको नोट्स के माध्यम से बताएंगे। तो सब्जेक्ट के पीडीएफ नोट्स भी आपको टेलीग्राम चैनल पर भेजे जाएंगे, जिससे आपको अपना रिटर्न पोर्शन स्ट्रॉन्ग करने में मदद मिलेगी और सेमेस्टर में आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। तीसरी बात जो इम्पॉर्टेंट है, जो हमें टेलीग्राम चैनल से बेनिफिट होने वाला है, आपकी बीटीईयूपी की जितनी भी इम्पॉर्टेंट नोटिसेस हैं, इन्फॉर्मेशन है, वो सारी आपको टेलीग्राम चैनल पर भेजी जाती हैं। तो आपसे कोई अपडेट मिस ना हो जाए, आप उसके लिए जल्दी ही आज ही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। और अगर आप ऑलरेडी हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़े हुए हैं तो अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को, अपने सभी डिप्लोमा के क्लासमेट्स को, जो भी आपके कॉन्टैक्ट में हैं, सभी को ये टेलीग्राम चैनल का नेम शेयर कर दें। और साथ ही साथ बच्चों, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में हम बहुत सारे टॉपिक अभी तक पढ़ चुके हैं और कैजुअल सी बात है कि आपको दिक्कत आएगी ही आएगी किसी ना किसी टॉपिक में, तो अपने टॉपिक से संबंधित डाउट्स जो हैं वो आप डाउट ग्रुप में भेज सकते हो। तो टेलीग्राम चैनल पर हमारा डाउट ग्रुप भी है, जो कि है JEC poly third sem doubt group के नाम से। आप फिर से सुन लीजिए, JEC poly third sem doubt group. तो आप अपने डाउट ग्रुप पे अपने डाउट्स, अपनी क्वेरी, अपनी सारी प्रॉब्लम हमें भेज सकते हैं, हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तो हमारा डाउट ग्रुप का जो सेशन होगा उसमें आपकी ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व कराई जाएंगे, डिस्कस की जाएंगी। तो आप प्रैक्टिस करते रहिए रेगुलर क्वेश्चंस की, जितने हमने आपको न्यूमेरिकल पोर्शन अटेम्प्ट कराया है नंबर सिस्टम में, लॉजिक गेट्स में, वो सारे के सारे टॉपिक आप प्रैक्टिस कीजिए खुद से। और जितने भी लॉजिक सर्किट आपको बताए जाते हैं, आपको बनाने सिखाए जाते हैं, वो लॉजिक सर्किट की भी आप घर पे उनकी प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि लॉजिक सर्किट बनाना इतना भी आसान नहीं है। देखकर लगता है बहुत आसान है, बना सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आप कनेक्शन करते हैं तो आपसे गड़बड़ होने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो आप क्या करें, इन सर्किट डायग्राम की खुद प्रैक्टिस भी करें ताकि आपको अच्छे से इन पर कमांड हो जाए और आप एग्जामिनेशन में ऐसी गलती ना करें। अगर आपको सर्किट डायग्राम का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो थ्योरी लिखने में खास परेशानी आपको नहीं आएगी। ठीक है बच्चों, तो दो बातों का बहुत ध्यान रखना है, रेगुलरिटी यानी रेगुलर क्लास लेनी है, मिस नहीं करनी है, और रिवीजन करते रहना है, प्रैक्टिस करते रहना है। क्लियर? तो आ जाते हैं अपने डिकोडर सर्किट पे।
तो अभी बताया डिकोडर एक प्रकार का सर्किट होता है जो किसी कोड को एडिक्वेट नंबर में क्या करता है, चेंज करता है, कोड को एक सही नंबर में चेंज करता है। डिकोडर हमने दिखा रखा है ब्लॉक डायग्राम की मदद से, जो कि m इनपुट को n आउटपुट में चेंज करता है, यानी m बिट के कोड को n बिट की संख्या में बदल देता है। तो इसको समझने के लिए हमने BCD to decimal decoder का डायग्राम चित्र में दिखाया गया है। यहाँ पर इनपुट आप देख रहे हो ए बी सी डी है और आउटपुट है जीरो से लेके नाइन तक। देखिए इसको समझने के लिए आप यहाँ पर लिख लें इनपुट और यहाँ लिख लें आउटपुट। तो इनपुट क्या हो सकती है, जीरो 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 हो सकता है, जीरो जीरो वन हो सकता है, जीरो वन जीरो हो सकता है, जीरो वन वन हो सकता है, चार बिट है तो चार लिख देते हैं, ठीक है। या हो सकता है जीरो वन जीरो जीरो, या हो सकता है जीरो वन जीरो, इस तरीके से हमारी आउटपुट हो सकती है, ठीक है। जीरो वन जीरो या फिर हो सकता है जीरो वन वन जीरो, या हो सकता है जीरो ट्रिपल वन, या हो सकता है वन जीरो जीरो, या हो सकता है वन जीरो जीरो वन। तो आपको पता है इसका मतलब होता है जीरो, इसका मतलब वन, इसका two, three, four, five, six, seven, eight और नाइन। ये इनपुट जो है ये किसके रूप में है, बीसीडी के रूप में है, और आउटपुट जो है हमारी किसके रूप में है, डेसिमल के रूप में। आप देखिए इनपुट के जो कॉम्बिनेशन हो सकते हैं वो ये ये हो सकते हैं और इसके अकॉर्डिंग ही हमारी क्या जनरेट होगी, आउटपुट जनरेट होगी। देखिए पहली कंडीशन में आप मानिए इनपुट क्या है, जीरो जीरो, यानी ये वाली जो लाइन है ये वन को रिप्रेजेंट कर रही है, ये वन को, ये वन को, ये वन को, और ये इनका कॉम्प्लीमेंट है, यानी ये क्या है, जीरो, ये जीरो, ये जीरो। तो पहले केस में इनपुट क्या है, जीरो जीरो जीरो। तो हमने क्या करा, पहले एंड गेट को इसके जीरो से, इसके जीरो से, इसके जीरो से और इसके जीरो से कनेक्ट कर दिया, यानी ये जो आउटपुट होगी किसको रिप्रेजेंट करेगी, जीरो को। दूसरे केस में आप देखिए इनपुट है जीरो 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 वन, यानी तीन तो जीरो है और एक क्या है वन। तो आप देखिए दूसरे गेट में पहले के जीरो से, फिर इसके भी जीरो से, फिर इसके भी जीरो से, लेकिन इस वाले के वन से कनेक्ट है, ठीक। तो आउटपुट क्या आएगी, वाई वन। दूसरे केस में यानी टू के केस में कंडीशन है जीरो जीरो वन जीरो, तो ये जीरो से कनेक्ट है, ये जीरो से कनेक्ट है, ये वन से कनेक्ट है और ये जीरो, तो आउटपुट क्या आ जाएगी, टू। तो इसी प्रकार से इनपुट कंडीशन चेंज होने पर आउटपुट हमारी प्राप्त होती है। सबसे लास्ट वाली कंडीशन देख लेते हैं, ये सब इसी ऑर्डर में चलेंगे। लास्ट वाली कंडीशन में देखते हैं, अगर इनपुट क्या है वन जीरो जीरो वन, तो आप देख रहे हो ये किससे कनेक्ट है, वन से, ये किससे कनेक्ट है, जीरो से, ये किससे कनेक्ट है, जीरो से, और ये वन से। तो इसकी इनपुट हो गई वन जीरो जीरो वन।
तो आउटपुट क्या प्राप्त होगी हमारी वाई नाइन। तो इनपुट कंडीशन के अनुसार वो पर्टिकुलर गेट हमारा एक्टिवेट हो जाता है और आउटपुट हमारी प्राप्त होती है। तो जब जीरो जीरो होती है इनपुट कंडीशन तो आउटपुट प्राप्त होता है जीरो, यानी वाई जीरो एक्टिवेट होगा। जब कंडीशन होती है ट्रिपल जीरो वन तो वाई वन एक्टिवेट होता है। जब कंडीशन होती है जीरो जीरो वन जीरो तो टू एक्टिवेट होता है। कंडीशन होती है जीरो जीरो वन वन तो थ्री एक्टिवेट होता है। जीरो वन डबल जीरो तो फोर एक्टिवेट होता है। जीरो वन जीरो वन तो फाइव एक्टिवेट होता है। सिक्स के लिए जीरो वन वन जीरो होता है तो सिक्स एक्टिवेट। सेवन यानी जब कंडीशन होती है जीरो वन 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 तो सेवन एक्टिवेट होता है। और जब कंडीशन होती है वन ट्रिपल जीरो तो एट एक्टिवेट होता है। और जब इनपुट की कंडीशन होगी वन जीरो जीरो वन तो आउटपुट नाइन एक्टिवेट होता है। तो कुल मिला के इसने क्या किया, इनपुट जो हमारी थी बीसीडी के रूप में उसे आउटपुट यानी डेसिमल के रूप में कन्वर्ट कर दिया। तो इसलिए हम कह सकते हैं ये हमारा बीसीडी टू डेसिमल डिकोडर है। अब जो हमारा बीसीडी टू डेसिमल डिकोडर के लिए जो आईसी प्रयोग में लाई जाती है वो है सेवन फोर फोर फाइव। ये seven four four five IC जो है ये हमारी डिकोडर के रूप में, जो कि बीसीडी टू डेसिमल डिकोडर है, उसके रूप में प्रयोग की जाती है। देखो बच्चों, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, कुछ डिकोडर और एनकोडर आपकी बुक में अलग भी दिए हो सकते हैं, जैसे थ्री इस टू एट का एनकोडर दिया हो, एट इस टू थ्री का डिकोडर दिया हो। तो डिकोडर एनकोडर कुछ भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि आप कौन से नंबर सिस्टम को कौन से कोड में कन्वर्ट कर रहे हो या कौन से कोड को कौन से नंबर सिस्टम में चेंज कर रहे हो। तो हमने जो यहाँ उदाहरण लिया वो लिया है डेसिमल टू बीसीडी और बीसीडी टू डेसिमल का उदाहरण। तो जो हमने एनकोडर आपको कराया वो था डेसिमल टू बीसीडी। इसी तरह से जो डिकोडर हम आपको करा रहे हैं वो है हमारा बीसीडी टू डेसिमल। तो हमने दोनों के लिए है एक ही एग्जाम्पल हमने लिया है। तो आईसी जो हो सकती है वो आपके डिकोडर और एनकोडर सर्किट के आधार पर अलग-अलग हो सकती हैं। तो मैंने डेसिमल बीसीडी के लिए कन्वर्जन जो लिया, एनकोडर का उदाहरण वही लिया और डेसिमल बीसीडी हमने डिकोडर का उदाहरण भी वही लिया। तो यहाँ पर बीसीडी टू डेसिमल डिकोडर के लिए जो आईसी प्रयोग में लाई जाती है वो है सेवन फोर फोर फाइव आईसी, जो बहुत ज़्यादा प्रचलित है, बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। हालांकि और भी बहुत सारी आईसी हो सकती हैं, लेकिन हम जो यूज़ करते हैं ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर आईसी है। ये डीआईपी में है, that means dual in line package में आप देख रहे हो सोलह पिन की आईसी है। कितनी पिनें हैं इसमें? सोलह पिन। और कितनी? सोलह पिन की आईसी और कैसी पैकेजिंग में है? DIP, that means dual in line packaging. Dual in line packaging का मतलब है आठ पिने इधर है और आठ पिने इधर है, that means दोनों तरफ डुअल लाइन है। तो वन टू एट की पिने यहाँ पर है और नाइन टू सिक्सटीन तक की, यानी ये हमारी क्या हो गई सिक्सटीन पिन।
तो आठ पिनें जो कि वन से एट तक हैं वो यहाँ के लिए हैं और नाइन टू सिक्सटीन की जो पिन है वो दूसरी साइड पर दी गई है। मैंने आपको बताया था जब भी आप किसी आईसी का पिन डायग्राम करेंगे तो पिन डायग्राम में दो पिनें आपको हमेशा सेम पोजीशन पर मिलेंगी। कौन सी? आप देखिए इस आईसी के लेफ्ट साइड में सबसे नीचे वाली जो पिन है, सबसे कॉर्नर वाली पिन है, ये हर एक आईसी के लिए ग्राउंड पिन होती है। उसी तरह से आईसी के दूसरी तरफ जो टॉप मोस्ट पिन होती है, सबसे ऊपर वाली पिन, ये भी हमारी फिक्स होती है सप्लाई पिन। तो हम कह सकते हैं पिन नंबर आठ और सोलह ये क्या है हमारी सप्लाई पिन, ठीक है, सप्लाई पिन्स। बाकी आप देखेंगे input A B C D है, तो ए बी सी डी यानी पिन नंबर बारह से लेकर पंद्रह तक हमारी क्या है, इनपुट पिने हैं, ठीक। उसके बाद आप बाकी जो पिने देख रहे हैं यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात तक लेकर, यानी एक से सात तक, वन टू सेवन, और फिर नाइन से लेकर इलेवन तक पिन किसके लिए रिजर्व है, आउटपुट के लिए। तो ये इसका हो गया पिन डिस्क्रिप्शन। तो पिन डिस्क्रिप्शन में हमने देखा कि ये सोलह पिन की एक आईसी है जिसका नंबर है सेवन फोर फोर फाइव और ये डीआईपी पैकेजिंग में है, that means dual in line packaging है। दोनों साइड इसके पिने हैं, आठ पिन लेफ्ट साइड और दूसरी आठ पिन क्या है, राइट साइड पर लगी हुई है। इसमें दो पिने पिन नंबर आठ और सोलह कहलाती हैं सप्लाई पिन्स, और बाकी पिन नंबर बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह ये हमारी होंगी इनपुट पिन। कौन सी इनपुट? बीसीडी इनपुट। बाकी बची हुई जो पिन है पिन वन टू सेवन और नाइन टू इलेवन, यहाँ पे लिखा हुआ है वन टू सेवन और नाइन टू इलेवन रिजर्व होती हैं डेसिमल आउटपुट के लिए। तो कुल मिला के ये हमारा डिकोडर का टॉपिक था जो बस यहीं पर ख़त्म होता है। डिकोडर और एनकोडर दोनों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं और इन दोनों में से कोई एक टॉपिक आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी। यानी आप बात करें अर्थमेटिक सर्किट में तो फुल एडर, सब्ट्रैक्टर में दोनों सब्ट्रैक्टर और एनकोडर डिकोडर दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। अगली क्लास में बच्चों हम पढ़ने वाले हैं कि मल्टीप्लेक्सर क्या होता है, मल्टीप्लेक्सर और डीमल्टीप्लेक्सर क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस है हमारी। मल्टीप्लेक्सर और डीमल्टीप्लेक्सर कॉम्बिनेशनल सर्किट का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और इनका यूज़ बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो आज की क्लास बस यहीं पर ख़त्म होती है। अगली क्लास में हम मल्टीप्लेक्सर टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।